हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था का टॉपिक डिस्कस कर रहे थे। अभी हमने लिस्ट में लास्ट वाले लास्ट वाले लेक्चर डिस्कस किया था, राज्यसभा का डिस्कस किया था, यानी राज्यसभा में जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने डिस्कस किए थे। तो आज भी हमारा जो टॉपिक रहने वाला है, आज भी हमारा राज्यसभा का टॉपिक रहने वाला है। तो आप सभी को गुड इवनिंग, राधे राधे, राम राम। तो आज का हमारा मोटिवेशन कोड है, परिंदों को मंजिल मिलेगी, परिंदों को मंजिल मिलेगी, यकीनन ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। यानी परिंदों को मंजिल मिलेगी, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। यानी परिंदों को मंजिल मिलेगी, यकीनन ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर, यानी वे वो लोग खामोश रहते हैं अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। यानी वे लोग रहते हैं खामोश अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं, यानी जिनके हुनर बोलते हैं वो हमेशा ज़माने में खामोश रहते हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक पर। राज्यसभा से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, इस आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति, यानी राज्यसभा का जो सभापति जिसको हम उपराष्ट्रपति कहते हैं, राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा का विघटन कोई नहीं करता है क्योंकि यह एक स्थायी सदन है। राज्यसभा का सदस्य छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। प्रत्येक दूसरे वर्ष राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य अवकाश ग्रहण करते हैं तथा उतने ही सदस्य चुने जाते हैं। अतः राज्यसभा के सभी सदस्य एक साथ नहीं चुने जाते हैं, यानी राज्यसभा के जो सदस्य हैं एक साथ नहीं चुने जाते हैं। राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति का चुनाव लोकसभा तथा राज्यसभा के सभी सदस्यों द्वारा किया जाता है। राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव राज्यसभा के सदस्यों द्वारा अपने में से छः वर्ष के लिए किया जाता है। राज्यसभा के जो उपसभापति का चुनाव है राज्यसभा के सदस्यों द्वारा अपने में से छः वर्ष के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हमारा राज्यसभा के सभापति तथा उपसभापति दोनों के पद रिक्त होने पर राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों में से नियुक्त सदस्य सभापति के रूप में कार्य करता है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है, अतः इनके चुनाव में जनता प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लेती है। राज्यसभा को अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत राज्य सूची में वर्णित विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित करने तथा अनुच्छेद 312 के अंतर्गत नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन का विशेषाधिकार है। राज्यसभा का सभापति यानी उपराष्ट्रपति अपना जो त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है, जबकि उपसभापति अपना त्यागपत्र सभापति को देता है।
तो नेक्स्ट चलते हैं, यानी अब हम डिस्कस करते हैं राज्यसभा में जो विपक्ष के नेता थे उनका जो का, क्या कार्यकाल था, उनका क्या नाम था, उनको डिस्कस करते हैं। श्री श्याम नंदन मिश्र दिसंबर उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन से मार्च 1971 इनका कार्यकाल था। श्री एम एस गुरुपद स्वामी मार्च 1971 से अप्रैल 1972 तक था। श्री कमलापति त्रिपाठी 30 मार्च 1977 से 15 फरवरी 1978 तक था। श्री भोला पासवान शास्त्री 24 फरवरी 1978 से 23 मार्च 1978 तक इनका कार्यकाल था। नेक्स्ट है हमारे जो पाँचवें नंबर के हैं हमारे राज्यसभा के विपक्ष के नेता, उनका नाम है श्री कमलापति त्रिपाठी। 23 मार्च 1978 से 2 अप्रैल 1978 और 18 अप्रैल 1978 से 8 जनवरी 1980 तक थे इनका कार्यकाल। लाल कृष्ण आडवाणी 21 जनवरी 1980 से 7 अप्रैल 1980 तक इनका कार्यकाल था। श्री पी राव पी शिवशंकर 18 दिसंबर 1989 से 21 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे तक था। श्री एम एस गुरुपद स्वामी 28 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 21 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक इनका कार्यकाल था। श्री एस जैसा एस जयपाल रेड्डी 22 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से 29 जून उन्नीस सौ बानवे तक इनका कार्यकाल था। श्री सिकंदर बख्त, श्री सिकंदर बख्त इनका जो कार्यकाल था 7 जुलाई उन्नीस सौ बानवे से 23 मार्च उन्नीस सौ छियानवे तक इनका कार्यकाल था। श्री शंकर राव बलवंत राव चव्हाण यानी श्री शंकर राव बलवंत राव चव्हाण तो 23 मई उन्नीस सौ छियानवे से 1 जून उन्नीस सौ छियानवे तक इनका कार्यकाल था। श्री सिकंदर बख्त 1 जून उन्नीस सौ छियानवे से 19 मार्च उन्नीस सौ अठानवे तक इनका कार्यकाल था। डॉक्टर मनमोहन सिंह जो थे 21 मार्च उन्नीस सौ अठानवे से 21 मई उन्नीस सौ दो इक्कीस मई दो हज़ार चार तक थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। श्री जसवंत सिंह 3 जून 2004 से 16 मई 2004 तक थे। श्री अरुण जेटली 3 जून 2009 से 26 मई 2004 तक थे, यानी 26 मई 2014 तक थे। यानी अरुण जेटली जो थे 3 जून 2009 से 26 मई 2014 तक थे। श्री गुलाम नबी आज़ाद 8 जून 2014 से 15 फरवरी 2021 तक थे। अभी जो हाल ही में हमारे हैं श्री मल्लिकार्जुन खड़गे 16 फरवरी 2021 से अभी तक चल रहे हैं, यानी अभी तक हमारे हैं श्री मल्लिकार्जुन खड़गे 16 फरवरी 2021 से अभी भी हैं हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे, राज्यों को राज्यसभा में किस आधार पर प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है? तो राज्य की जनसंख्या के आधार पर। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष होता है। संसद के किस सदन का विश्वास प्राप्त कर, प्राप्त रहने तक, संसद के किस सदन का विश्वास प्राप्त रहने तक मंत्रिपरिषद अपने पद बनी रहती है? तो लोकसभा का।
नेक्स्ट है हमारा मंत्रिपरिषद किसके प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और यह अनुच्छेद सेवेंटी फाइव थ्री में कहा गया था कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। संसद के एक सदन द्वारा पारित विधेयक द्वितीय सदन द्वारा कितने दिन तक अपने पास रखे होने पर, अपने पास रखे रहने पर राष्ट्रपति उस पर विचार के लिए संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है? तो ये अधिकतम छः माह तक के लिए, यानी छः माह तक के लिए उसको, यानी संसद के एक सदन द्वारा पारित विधेयक यदि दूसरे सदन में जाता है तो उसको यानी राष्ट्रपति उस पर विचार के लिए संसद का अधिवेशन बुला सकता है तो छः माह तक बुला सकता है। संसद के किस सदन का अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो नहीं जो राज्यसभा का जो सदस्य अध्यक्ष होता है वो उस सदन का सदस्य नहीं होता है। नेक्स्ट है हमारा, कुल कितने राज्य मिलकर राज्यसभा के प्रतिनिधित्व का चुनाव करते हैं? यानी इकतीस राज्य मिलकर, यानी इकतीस राज्य और संघ शासित प्रदेश मिलकर, यानी इकतीस में अट्ठाईस राज्य प्लस तीन संघ राज्य क्षेत्र मिलकर जो राज्य के राज्यसभा के प्रतिनिधियों हैं उनका चुनाव करते हैं। राज्यसभा का उपसभापति अपना त्यागपत्र सभापति को देता है और सभापति अपना त्यागपत्र किसे देता है? यानी राज्यसभा का जो सभापति तो यानी उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, यानी राज्यसभा के जो सभापति हैं यानी उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। राज्य सूची के किस विषय को, राज्य सूची के किसी विषय किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित करने का अधिकार किसे है? तो राज्यसभा को है। यानी राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित करने का अधिकार किसे है? तो वो राज्यसभा को है। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? यानी संसद के जो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है वो लोकसभा अध्यक्ष करता है। संयुक्त अधिवेशन में निर्णय किस प्रकार के बहुमत द्वारा लिया जाता है? तो उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किन विधेयकों को पारित करने के लिए, किन विधेयकों को पारित करने के लिए संसद का संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता है? तो धन विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक को पारित करने के लिए संसद का संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता है। धन विधेयक पारित करने की प्रक्रिया संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की गई है? तो यानी जो धन विधेयक पारित करने की जो प्रक्रिया है संविधान के अनुच्छेद 109 के तहत की गई है। यानी संविधान अनुच्छेद 109 के तहत धन विधेयक पारित करने की जो प्रक्रिया है वो 109 के अनुच्छेद 109 के तहत की गई है। राज्यसभा अधिकतम कितने दिन तक धन विधेयक को अपने अपने पास रोक सकती है? तो यानी राज्यसभा राज्यसभा जो है अपने पास धन विधेयक को ओनली चौदह दिन तक अपने पास रोक सकती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान के कौन से दो अनुच्छेद राज्यसभा को विशेष अधिकार प्रदान करते हैं? तो अनुच्छेद दो सौ उनचास और तीन सौ बारह राज्यसभा को विशेष अधिकार प्रदान करते हैं। अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत किसके हित में राज्यसभा राज्य सूची के विषय पर संसद को कानून बनाने का अधिकार प्रदान कर सकती है? अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत किसके हित में राज्यसभा राज्य सूची के विषय पर संसद को कानून बनाने का अधिकार प्रदान कर सकती है? तो राष्ट्रीय हित में कर सकती है। संसद को नखिल, संसद को नई अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का अधिकार कौन प्रदान करता है? तो राज्यसभा करती है अनुच्छेद तीन सौ बारह के अंतर्गत। संसद का कौन सा सदन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का कौन सा सदन मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव नहीं नहीं ला सकता है? तो लोक राज्यसभा नहीं ला सकता है। संसद को नई अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का अधिकार कौन प्रदान करता है? तो ये राज्यसभा करती है अनुच्छेद तीन सौ बारह के अंतर्गत। संसद का कौन सा सदन मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकता है? तो राज्यसभा नहीं ला सकता है। तो ये थे हमारे आज के लेक्चर के, आज के लेक्चर यानी राज्यसभा से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते थे हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं, यानी हमने इस लेक्चर में डिस्कस किए हैं। तो आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और हमारा जो मेन मोटिव होता है कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको पहुंचाई जाए, यानी जितना कम समय हो सकता है उतने में आपको हम पूरी जानकारी दे सकें। तो आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आने वाली हर एक, आने वाले हर एक लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको समय अनुसार मिल सके। थैंक यू गाइज, जय हिंद, जय भारत।